नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। चलिए शुरुआत करते हैं बिहार की खबरों की। बिहार में जाति आधारित जनगणना का रास्ता साफ हो गया है। बीते दिन इसके लिए सभी राजनीतिक दलों की बैठक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई, जिसके बाद सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में राज्य मंत्रिमंडल की बैठक बुलाई गई। इसमें जाति आधारित जनगणना को लेकर मंत्रियों के बीच सहमति बनाई जाएगी। सहमति प्राप्त होने के साथ ही इसकी अधिसूचना जारी की जाएगी। इसके साथ ही तय हो जाएगा कि यह कार्य कैसे और कब से प्रारंभ होगा। तो वहीं बिहार में जातीय जनगणना के निर्णय के बाद अब क्रेडिट लेने की सियासत तेज हो गई है। इसी कड़ी में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा कि सबसे पहले जातीय जनगणना कराए जाने की मांग लालू प्रसाद यादव ने की थी और आरजेडी के आंदोलन की चेतावनी दिए जाने के बाद सरकार ने जातीय जनगणना कराए जाने का निर्णय किया है। बता दें कि हाल ही में जातीय जनगणना कराने के लिए सर्वदलीय बैठक हुई। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में सरकार ने सभी दलों से राय ली, जिसमें सर्वसम्मति से बिहार में जातीय जनगणना कराए जाने पर मोहर लगी। तो वहीं सूबे के सीएम नीतीश कुमार ने जातीय जनगणना के मुद्दे पर सर्वदलीय बैठक बुलाई, जिसमें वीआईपी के अध्यक्ष मुकेश सहनी को नहीं बुलाया गया। इससे नाराज सहनी ने कड़ी आपत्ति जताई। हालांकि उन्होंने जातीय जनगणना कराए जाने का स्वागत किया, लेकिन इस मामले में वीआईपी अध्यक्ष मुकेश सहनी का कहना है कि सर्वदलीय बैठक में सभी दलों को बुलाया जाना चाहिए था। उनकी पार्टी हमेशा से ही जातीय जनगणना की पक्षधर रही है। बता दें कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान को भी बैठक में शामिल होने के लिए आमंत्रित नहीं किया गया था। तो वहीं बिहार में सात सीटों पर होने वाले विधान परिषद चुनाव को लेकर लालू प्रसाद यादव की पार्टी आरजेडी को कांग्रेस झटका देने के मूड में दिख रही है। बता दें कि आरजेडी विधान परिषद चुनाव के लिए अपने तीन उम्मीदवारों की घोषणा कर चुकी है, जिसके बाद अब कांग्रेस, भाकपा और माकपा के साथ मिलकर एक सीट पर उम्मीदवार उतारने को लेकर विचार कर रही है। इसी कड़ी में बिहार कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता अजीत शर्मा ने दावा किया है कि कांग्रेस विधान परिषद की रिक्त हुई सीटों में से एक पर भाकपा, माकपा और भाकपा माले के साथ सहमति बनाकर एक प्रत्याशी दे सकती है। प्रत्याशी किस दल का होगा, इसका फैसला आपसी सहमति के आधार पर लिया जाएगा। राजधानी पटना में अपराधियों का तांडव जारी है। पिछले 24 घंटे में पटना में अपराधियों ने अलग-अलग थाना क्षेत्रों में हत्याकांड की छह वारदातों को अंजाम दिया, जिसमें पूर्व विधायक के दो भाइयों की हत्या भी शामिल है। बावजूद इसके पुलिस इन घटनाओं को रोक पाने में पूरी तरह से नाकामयाब साबित हो रही है। महज 24 घंटे के अंदर हुई छह हत्या ने पुलिस की सुरक्षा व्यवस्था पर सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। तो वहीं छपरा के तरैया थाना क्षेत्र में गंडार शिव मंदिर से सार्वजनिक अखंड अष्टयाम की भव्य कलश यात्रा निकाली गई। कलश यात्रा का शुभारंभ हाथी घोड़ा डीजे के साथ किया गया। तो वहीं कलश यात्रा में मथुरा धाम गंडक नदी से जल भरा गया। कलश यात्रा में छपरा से पूर्व विधायक मुद्रिका प्रसाद राय के साथ स्थानीय लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। यहाँ कल यानी शुक्रवार से 24 घंटे का अखंड अष्टयाम का शुभारंभ होगा। चलिए फिलहाल के लिए बिहार की खबरों में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।